नमस्कार मैं हूँ नीलू जर्लिस्ट है ये जो रेपोर्ट कर रहे हैं वह सारी बाते कर रहे हैं खास तोर पर जो इसरेल ने हमला किया एरान पर उसको लेकर कहा ये जा रहा है कि बड़ा काम आका गया चार सैनिक मरे हैं लेकिन वैसा कुछ भी नहीं दिखा हैर खास तोर पर जिस तरह से मिजाईल अगर हम देखें कि यह पिछले एक साल से पिछले साल अक्टूबर 7 अक्टूबर को जो हमले हुए इसरेल के ऊपर उससे एक साल से जो यह एक प्रकार की लड़ाई चल रही है इसमें इसरेल को तीन बड़े जटके लगें एक का जिक्र तो आप करी रही हैं उसकी बात करेंगे इसके लावा एक बड़ी चीज में आपको बताना चाहूंगा इसराइली मिनिस्ट्री ऑफ सिक्यूर्टी जो है इसने पहली बार ऐसा चाहरा है कि यह बात मानी है कि पिछले एक साल में 890 इसराइली सैनिकों की मौत हुई है यह पहला मौका है ऐसा देखिए इसराइल हाँ कि इसराइल की जो डिफर्न विनिस्ट्री है विनिस्ट्री अफ सिक्यूर्टी है इसकी तरफ से कहा गया, हाला कि ये बात भी sources के जरीए ही भार आई है, कि इनकी तरफ से ये कहा गया कि करीब 890 Israeli soldiers की गाजा में, लेबनन में और बॉर्डर में अलग-अलग हमलों में मौत हुई है ये एक बड़ा आकड़ा है, आच सो नबबे इस्राइली सेनको की मौत होना, जो है ये वाकई एक बड़ा जटका इस्राइल के लिए है, इसमें कोई दो मत नहीं है, और दूसरी चीज़ आप देखिए, अगर हम लेबनन की भी बात करें, लेबनन में जो उपरेशन हो रहा है उसकी भी हम चर्चा करेंगे, वहां पे भी लगातार जो इस्रेल के मरकावा टैंक्स हैं, वो तबाह हो रहे हैं, देखिए, एर स्ट्राइक तो इस्राइल कर रहा है, लेकिन इस्राइल को भी नुकसान उठाना पड़ रहा है, और तीसरी चीज़ की आप बात कर रहे हैं, इरान पे हमले की, देखिए, पूरे सोशल मीडिया में, इंटरनाशनल मीडिया में एक इस तरह का मैसेज गया है, कि इस्राइल का जो हमला था, वो बहुत ही हलका हमला था, वो उतना बड़ा हमला नहीं था जितनी की बात की जारे थी इस्राइल की तरफ से कि हम ओल इस तरह देखिए, इस तरह बाइब दूसरी जाहिए और दूसरी इस बड़ी चीज यह है, देखिए कि जैसा पहले एक अंदाज लग रहा था कि इस्रेल का बहुत बड़ा हमला हुगा, यह वैसा बड़ा हमला इसको कत नहीं माना जा सकता, जिस तरह बड़ा जासकता, जि अभी चीजे निकल के सामने आई है, अब देखिए इसको लेके जो आप जिक्र कर रहे थे कि खामेनी का बयान सामने आया है, जिसकी बहुत ज़्यादा चर्चा है, खामेनी का कहना है कि इसरेल ने इरान को बहुत कम करकर आगा है, अब वो ऐसा क्यों कह रहे है, वो ऐसा य इंटरसेप्स की गई मिजाइल और जो मिजाइल गिरी भी है उनसे वैसा नुकसान नहीं हुआ जिसका मतलब पहले अंदेशा था कि बहुत आशनकाती की बहुत बड़ा नुकसान होगा ऐसा कता ही था अब देखिए आइडिएफ चीफ जो है हर्जी हवेली इस्राइल के आइ कर और फेवेली निकाला जाता है रहें किने साथ वह यह फूरी stukना काकी इस्तिमाल बाकी है दो क्या इस्राइल हां और ही घुला चाई पर यह निकाला जाता है या एक प्रकार से कि आप अपना मूं बेहलें की कोशिश कर रहे है कि इंट्रनास्व मीडिया में एक यह मैसेज गया कि इस्राइल ने बहुत बड़ा हमला नहीं कर पाया तो अब इसमें कुछ मुह चुपाना है तो इसलिए आप यह बयान दे रहे हैं कि अभी अमने पूरी चमता के इस्तमाल नहीं किया इसको दोनों तरह से देखा जा सकता है लेकिन जो आपका सवाल है बड़ इसलिए यहां पर क्या इरान और इस्राइल के बीच लड़ाई चुड़ेगी क्या इस्रेल फिर से हमला करेगा या फिर इरान प्लटवार करेगा इस्राइल पर यह सब कुछ इस बात पर तैय करता है कि अमेरिका में राश्पती चुनाओं के क्या परिणाम आ रहे हैं तो इस बार भी जो अटैक था ऐसा लगता है मानू इसरेल को यह कह दिया गया था कि आप अटैक तो करेंगे लेकिन अटैक बड़ा नहीं होना चाहिए अमेरिका किसी हालत में यह नहीं शाहरा फिलाल जैसे संकेत मिलते हैं जो वहां के फॉरेंड मिनिस्टर जो है डिफेंस से देखिए एक बार अगर यहां पर फुल-प्रॉजेट वार चिड़ जाता है या अगर इसरेल का बहुत बड़ा हमला होता नुकलिर साइट्स पर हमला हो जाता या ओल रिफाइनरी पर हमला होता उसके बाद इरान भी जो है अपनी तरह से तैयार है उसकी तरफ से इरान की से भी यह कहा जा रहा है कि हमारा जो ट्रू प्रॉमिस टू अपरेशन होगा जो पहली बार 183 मिजाइल गिनी थी वो ट्रू प्रॉमिस उसका नाम दिया गया था अब इरान की तरफ से एक तरफ से इसरेल को जवाब देने के लिए तयार बठा हुआ है ना सिर्फ मिजाइल इस तयार है बताया जाता है कि एक हजार मिजाइल जो है वो लांचिंग साइट पर एडिया जा चुका है तो ऐसी स्थिती में इरान ने भी अपनी तरफ से युद्ध की पूरी तैयारी कर रखी अब सवाल यह है कि क्या इरान पहले जवाब देगा क्या इस्राइल का अगल अगर आप खतम करतना चाहते हैं तो ग्रांड ऑपरेशन के जरीये ही हो सकता है वो एर स्ट्राइक से आपकी फैसिलिटी तबहा हो जाएंगी हीजबुल्ला के जो हतियारों के ठिकाने थे वो तबहा हो गए जो उनकी फैनेशल सपोर्ट के सिस्टम ते वो तबहा हो गए इस तरह के तो इंफ्रस्ट्रक्चर तबहा हुआ बिल्डिंग्स हिजबुल्ला के दबहा हुई लेकिन जो हिजबुल्ला के लड़ाके हैं वो अभी भी ग्राउंड पर हैं और ये इस्राइल के डिफेंस फोर्सेस के लिए ग्रा अब तो ये भी चर्चाए हैं कि क्या इरान पर हमले के बाद जिसको लेकर ये कहा जा रहा है कि ये बड़ा हमला नहीं था या जो है बहुत छोटे इस तरह पर इस्राइल ने हमला किया इरान का कुछ नहीं विगाड़ पाया इस्राइल इस तरह कि आप देखें सोचल मेडि को चूड़ कर वो आ जाए वापस अपनी अपनी जगह पर और बहां पर इस्राइल में बश्या बिल्कुल बिल्कुल सही तो वो एक उसी मंचा के साथ ये उपरेशन हो रहा है लेकिन यहां पे जो है आप एर स्ट्राइक्स तो हो रही है इसमें कोई शक नहीं है कि हैं इरान ने कहा इस्रेल ने उसे कामा का लेकिन वो पूरी तरह से तयार है इरान ने यह बार बार का है वो युद्ध नहीं चाहता है लेकिन अगर इस्रेल कोई बड़ा हमला आगे करता है तो फिर उसकी तयारी पूरी है इस कबर पर लगातार हमारी नजर बनी रहेगी आ परे रिया हमारे साथ